हेलो साथियों, welcome to royal study. दोस्तों, उत्तर प्रदेश पुलिस कांस्टेबल 2024 के स्पेशल एग्जाम के लिए नेक्स्ट वीडियो आपके लिए लेकर आ चुके हैं। यहाँ पर गाइस 2024 में जो आपकी यूपी पुलिस कांस्टेबल की एग्जाम हुई थी फरवरी 2024 को 17 और 18 तारीख को दो दो शिफ्टों में ये एग्जाम हुई थी। तो ALL SHIFT के ALL GK GS के क्वेश्चन हम आपके लिए लेकर आ चुके हैं। इससे पहले हम 2019 की यूपी पुलिस कांस्टेबल के ALL SHIFT के ALL GK आपको कवर करवा चुके हैं। अगर आपने नहीं देखे हैं तो आप जाकर जरूर से वीडियो देख लीजिएगा, आपको वीडियोस वाले सेक्शन में मिल जाएगा या प्लेलिस्ट भी आप चेकआउट कर लीजिएगा। क्लियर है? तो यहाँ पर ALL SHIFT के ALL GK GS के क्वेश्चन हम कवर करवाएंगे इस वीडियो में। 17 फरवरी 2024 दोनों शिफ्टों में मॉर्निंग और इवनिंग, साथ ही 18 फरवरी को मॉर्निंग और इवनिंग दोनों शिफ्टों में, यानी कुल मिलाकर चार शिफ्ट में आपकी एग्जाम हुई थी। और अब आपको जैसा कि पता ही है पच्चीस, तेईस, चौबीस, पच्चीस, तीस और इकतीस अगस्त को आपकी एग्जाम होना है, तो उसी के लिए ये वीडियो है। और जितने भी रिपीटेड क्वेश्चंस आते हैं आप इस वीडियो को देख लीजिएगा, एक सिंगल क्वेश्चन यहाँ से आपका बाहर नहीं जाएगा। तो आइए स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। और आप सभी से रिक्वेस्ट है कि इस वीडियो को आप पूरा लास्ट तक देखें। एग्जाम देने जा रहे हैं तो आप जरूर से रिक्वेस्ट है सभी से, बिना इस वीडियो को देखे बिल्कुल भी मत जाइएगा, क्योंकि गाइस यहाँ से जितने भी रिपीटेड क्वेश्चंस आपके एग्जाम में बनते हैं सारे आपके कवर हो जाएंगे। तो आइए स्टार्ट करते हैं पहले प्रश्न से। क्वेश्चन नंबर हमारा पहला है, निम्नलिखित में से कौन सी भारत के पूर्वी तट पर स्थित खारे पानी की सबसे बड़ी लेगून झील है? बिल्कुल आप सभी का और बिल्कुल लेटेस्ट पैटर्न है गाइस, ये अभी फरवरी 2024 को आपका हुआ है, 17 फरवरी 18 फरवरी को पेपर, तो बिल्कुल करंट अफेयर भी लेटेस्ट है, जीके जीएस भी लेटेस्ट है। आपका पूरा का पूरा पेपर जो बनेगा ये इसी के अकॉर्डिंग आपका पेपर बनेगा, तो अच्छे से इनको आप कवर कर लीजिएगा। भारत के पूर्वी तट पर स्थित खारे पानी की सबसे बड़ी जो लेगून झील है इनमें से कौन सी है? तो ये है चिल्का झील। चिल्का झील जो कि ऑप्शन नंबर फर्स्ट में दिखाई दे रहा है, चिल्का झील ये कहाँ पर है? ये उड़ीसा राज्य में से, आप याद रखिएगा, भारत के पूर्वी तट पर स्थित है और खारे पानी की सबसे बड़ी लेगून झील ये है चिल्का झील, तो इसका नाम आप जरूर से याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है, श्वेत प्रकाश कितने रंगों से मिलकर बना होता है? सफेद जो प्रकाश है या श्वेत प्रकाश है ये मिला मिलकर बना होता है सात रंगों से, तो सात रंगों से ये मिलकर बना होता है। सी ऑप्शन इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ग्रेट बैरियर रीफ निम्नलिखित में से किस देश के तट पर स्थित है? ग्रेट बैरियर रीफ ये जो देखने को मिलता है ये मिलता है ऑस्ट्रेलिया में। ऑस्ट्रेलिया आपका सी ऑप्शन करेक्ट आंसर रहेगा। बिल्कुल लेटेस्ट पैटर्न है, हम आपको बार बार बता रहे हैं, बिल्कुल भी स्किप इस वीडियो को ना करें। ग्रेट बैरियर रीफ ऑस्ट्रेलिया जो है इसके तट पर स्थित है, आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन 1946 में भारत की संविधान सभा के अध्यक्ष थे? 1946 में भारत के संविधान सभा के जो अध्यक्ष थे इनका नाम है डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। तो फर्स्ट ऑप्शन इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन है, प्रयाग प्रशस्ति की रचना निम्नलिखित में से किसके द्वारा संस्कृत में की गई थी? प्रयाग प्रशस्ति की जो रचना की गई थी संस्कृत में की गई थी और किसने की थी? ये की थी हरिसेन ने। हरिसेन डी ऑप्शन में आपको दिखाई दे रहा है, बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। अंगूर की खेती, उपज और कटाई को निम्नलिखित में से किस नाम से जाना जाता है? अंगूर की खेती को कटाई उपज इसको जाना जाता है किसके नाम से? विटीकल्चर के नाम से इसको जाना जाता है। तो विटीकल्चर करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपको यहाँ पर मिला है, बेलाडीला की पहाड़ियां बेल की कुबड़ की तरह दिखती हैं। पहाड़ियों की ये जो श्रृंखला है भारत के किस राज्य में देखने को मिलती है? बेलाडीला की जो पहाड़ियों की बेल की कुबड़ की तरह दिखती है, ये जो श्रृंखला है भारत के छत्तीसगढ़ राज्य में देखने को मिलती है। छत्तीसगढ़ आपका डी ऑप्शन करेक्ट आंसर यहाँ से हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसके द्वारा निर्मित समुद्र के एक संकीर्ण चैनल द्वारा श्रीलंका भारत से अलग होता है? तो बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा पाक जलडमरू मध्य और मन्नार की खाड़ी। ये गाइस क्वेश्चन हमने 2019 में आपकी जो एग्जाम हुई थी यूपी पुलिस कांस्टेबल की, यूपीपी की, उसमें भी ये क्वेश्चन सेम टू सेम बने थे। ये वाला पाक जलडमरू मध्य भी बना था, इसके अलावा ये जो बेलाडीला पहाड़ी है छत्तीसगढ़, ये भी क्वेश्चन बना था। इसके अलावा ये विटिकल्चर वगैरह से भी क्वेश्चन आपका बना था। तो आप देख के जाइएगा इन वीडियोस को, काफी ज्यादा क्वेश्चन रिपीट होते हैं आपके। आप इस वीडियो को देख लेंगे तो गारंटी के साथ कह सकते हैं कि आपके सबसे ज्यादा क्वेश्चन यहीं से आपको देखने को मिलेंगे। अगला क्वेश्चन है, सोनपुर पशु मेला हर साल भारत के निम्नलिखित में से किस राज्य में आयोजित होने वाला एक सांस्कृतिक कार्यक्रम है? सोनपुर पशु मेला, याद रखिएगा सोनपुर जो पशु मेला है ये आपका आयोजित होता है कहाँ पर? बिहार में। बिहार आपका डी ऑप्शन करेक्ट आंसर रहेगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व पुस्तक दिवस प्रत्येक वर्ष निम्नलिखित में से किस दिन मनाया जाता है? विश्व पुस्तक दिवस ये जो मनाया जाता है ये 23 अप्रैल को मनाया जाता है। 23 अप्रैल ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस राज्य में, किस राज्य के कुछ हिस्सों में 400 साल पहले नहरें सिंचाई की एक स्थानीय प्रणाली विकसित हुई थी जिसे कुल कहा जाता था या कहा जाता है? तो ये जो किस राज्य में हुई थी? ये हुई थी बेसिकली यहाँ पर जो ऑप्शन मिला है आपको सी हिमाचल प्रदेश, यहाँ पर ये हुई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में जनगणना संगठन के लिए सर्वोच्च पद कौन सा है? तो भारत में जनगणना संगठन के लिए जो सर्वोच्च पद है ये महारजिस्ट्रार और जनगणना आयुक्त भारत सरकार का ये जो पद है भारत में जनगणना संगठन के लिए सर्वोच्च पद है। तो बी ऑप्शन इस क्वेश्चन का बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, कुमार संभवम निम्नलिखित में से किस लेखक की साहित्यिक कृति है? कुमार संभवम ये जो कृति है ये आप सभी को पता है ये महाकवि कालिदास की है। तो आपका सी ऑप्शन करेक्ट आंसर हो जाएगा। National aluminium company limited NALCO, NALCO का पंजीकृत जो कार्यालय है ये कहाँ पर स्थित है आपको बताना है। रायपुर छत्तीसगढ़, डिगबोई असम, भुवनेश्वर उड़ीसा और नूनमती असम। तो इसका जो पंजीकृत कार्यालय आपसे पूछा है ना, नालको आपको याद रखना है, national aluminium company limited NALCO. NALCO का जो पंजीकृत कार्यालय है ये भुवनेश्वर उड़ीसा में है। सी ऑप्शन करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन बना है वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन से, विश्व स्वास्थ्य संगठन से। इसका मुख्यालय किस देश में या किस स्थान पर स्थित है ये आपसे पूछा गया है। मुख्यालय से पूछा है डब्ल्यू एच ओ का, तो ये कहाँ पर है? जिनेवा स्विट्जरलैंड में। Geneva Switzerland option number B बिल्कुल करेक्ट आंसर यहाँ से चला जाएगा। किसी देश की शहरी क्षेत्रों में रहने वाली अनुपातिक जनसंख्या में वृद्धि को क्या कहा जाता है? इसको बोला जाता है शहरीकरण। शहरीकरण इसको कहा जाता है। आपका ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल करेक्ट आंसर रहेगा। उत्तर प्रदेश में स्थित भदोही निम्नलिखित में से किस कला के लिए स्पेशली जाना जाता है या प्रसिद्ध है? भदोही जो प्रसिद्ध है, ये कालीन बुनाई के लिए स्पेशली जाना जाता है, तो डी ऑप्शन करेक्ट आंसर हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सा उत्तर प्रदेश राज्य का वृक्ष है या उत्तर प्रदेश का राज्य वृक्ष है? तो उत्तर प्रदेश का राज्य वृक्ष जो है ये हो जाएगा अशोक का पेड़, अशोक, डी ऑप्शन। सुरहाताल प्रसिद्ध अभयारण्य है जिसमें साइबेरिया और अन्य ठंडे क्षेत्रों से कई प्रवासी पक्षी भी आते हैं। उत्तर प्रदेश के निम्नलिखित में से किस जिले में ये देखने को मिलता है? सुरहाताल प्रसिद्ध अभयारण्य, बिल्कुल करेक्ट आंसर आपका यहाँ से क्या रहेगा? संत कबीर नगर, एटा, गोंडा और बलिया। तो बलिया हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी के साथ में, बिल्कुल करेक्ट आंसर। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पेशेवर नेटवर्किंग और नौकरी तलाशने के लिए सबसे उपयुक्त है? तो ये कौन सा है? ये है लिंक्डइन। लिंक्डइन आपका फर्स्ट ऑप्शन करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, मथुरा निम्नलिखित में से किसकी जन्मस्थली है जिसे ब्रजभूमि के नाम से भी जाना जाता है? मथुरा आपको बताना है यहाँ पर। मथुरा हो जाएगी भगवान कृष्ण की जन्मस्थली जिसे ब्रजभूमि के नाम से जाना जाता है। अकबर का मकबरा निम्नलिखित में से किस स्थान पर स्थित है? अकबर का जो मकबरा है ये देखने को मिलता है सिकंदरा में, सिकंदरा, आगरा, सिकंदरा। आपका डी ऑप्शन करेक्ट आंसर यहाँ से हो जाएगा। निम्नलिखित में से उत्तर प्रदेश का कौन सा प्रसिद्ध लोक नृत्य है? धान और मक्के की खेती के दौरान किया जाता है। ये जो लोक नृत्य है इसका नाम क्या है? इसका नाम है हुरका बोल। हुरका बोल एक उत्तर प्रदेश का प्रसिद्ध लोक नृत्य है जो धान और मक्के की खेती के दौरान किया जाता है। सी ऑप्शन में आपको जो दिखाई दे रहा है। चलिए अगला क्वेश्चन है, बनारस हिंदू विश्वविद्यालय की स्थापना पंडित मदन मोहन मालवीय ने निम्नलिखित में से किसके सहयोग से की थी? यहाँ पर आपको याद रखना है किसके सहयोग से की थी, किसने की थी में आता है पंडित मदन मोहन मालवीय। किसके सहयोग से की थी? तो ये की थी डॉक्टर एनी बेसेंट के सहयोग से। फर्स्ट ऑप्शन करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, यूपीएसएसएफ का पूरा नाम क्या है? तो उत्तर प्रदेश सोशल, यहाँ पर स्पेशल सिक्योरिटी फोर्स आएगा। क्या आएगा? स्पेशल सिक्योरिटी फोर्स। तो यहाँ पर आपका D option Uttar Pradesh special security force, D option सही जवाब रहेगा। निवेश मित्र मोबाइल एप्लीकेशन भारत के निम्नलिखित में से किस राज्य की एक पहल है? निवेश मित्र मोबाइल एप्लीकेशन, बिल्कुल उत्तर प्रदेश की ये एक पहल है, उत्तर प्रदेश राज्य की। विमुद्रीकरण यानी कि नोटबंदी को निम्नलिखित में से किस नाम से जाना जाता है? नोटबंदी के नाम से विमुद्रीकरण को या डिमोनेटाइजेशन आप बोल सकते हैं। फर्स्ट ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है हमारा, उत्तर प्रदेश राजस्व संहिता 2006 के अनुसार एक अवधि या एक पट्टे, वचनबद्ध या अनुदान के तहत धारित भूमि खंड को निम्नलिखित में से क्या कहा जाता है? इसको कहा जाता है, क्या कहा जाता है? धृति या होल्डिंग इसको कहा जाता है। डी ऑप्शन में जो आपके आपको दिखाई दे रहा है। ईमेल के भरोसेमंद स्रोत बनकर दुर्भावनापूर्ण कारणों के लिए संवेदनशील जानकारी जैसे user name, password, credit card विवरण आदि प्राप्त करने का जो प्रयास है ये क्या कहलाता है? इसको बोला जाता है फिशिंग। फिशिंग इसको कहा जाता है। ऑप्शन नंबर डी आपका करेक्ट हो जाएगा।
टका निम्नलिखित में से किस देश की मुद्रा है? तो टका जो हो जाएगी ये बांग्लादेश की हो जाएगी। बांग्लादेश यहाँ से आपका ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा। और गाइज अभी हाल ही में बांग्लादेश में कुछ इश्यूज चल रहा है करंट में, अभी हाल ही में ये बांग्लादेश रहा है, तो आप सभी से इससे रिलेटेड भी क्वेश्चन बन सकता है, क्योंकि अभी हाल ही में बांग्लादेश की जो प्रधानमंत्री है शेख हसीना, इन्होंने इस्तीफा दे दिया है। इस्तीफा देने के साथ साथ प्रधानमंत्री पद से इस्तीफा देने के साथ साथ इन्होंने देश भी छोड़ दिया है। अब यहाँ पर चल रहा है कि सेना जो है या सर्वोच्च आर्मी यहाँ पर अंतरिम सरकार बनाने की तरफ है। तो यहाँ पर ये थोड़ा सा करंट इश्यूज है और इसको आप देख कर जाइएगा आपके एग्जाम में, क्योंकि आपके एग्जाम तेईस तारीख से है और ये जो करंट बन रहा है ये पाँच छः तारीख का बन रहा है, तो हो सकता है आपके एग्जाम में देखने को मिल जाए। तो इससे रिलेटेड आप जितने भी करंट अफेयर के टॉपिक्स हैं वो आप कवर कर लीजिएगा, क्योंकि टॉपिक अच्छा है और आपके एग्जाम में पूछे जाने लायक है, तो आप देख कर जाइएगा। अगला है निम्नलिखित में से कौन सा वाक्य जीएसटी के लिए सही नहीं है? जीएसटी के लिए सही नहीं कौन सा है इनमें से? बिल्कुल जीएसटी इनपुट टैक्स क्रेडिट या मूल्य के घटाव के लाभ के साथ एक ही दर पर वस्तुओं और सेवाओं दोनों पर एक व्यापक उगाही और वसूली है, यानी कि बी ऑप्शन करेक्ट आंसर रहेगा, जीएसटी के लिए सही नहीं है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा निकल कर आ रहा है, कौन सा बंदरगाह कच्छ गुजरात में स्थित है? कच्छ गुजरात में जो देखने को मिलता है कांदला बंदरगाह है, जिसको दीनदयाल बंदरगाह के नाम से भी जाना जाता है, फर्स्ट ऑप्शन। अगला क्वेश्चन है हमारा, हाल ही में हाल ही में श्री अमित शाह ने निम्नलिखित में से किस स्थान पर National Cooperative Dairy Federation of India NCDFI के मुख्यालय की आधारशिला रखी है? ये जो रखी है ये आपको बताना है, तो ये आनंद में रखी है, आनंद आनंद गुजरात आपका फर्स्ट ऑप्शन करेक्ट आंसर हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सा पुरस्कार सहकारी और दूध उत्पादन कंपनियों को आगे बढ़ाने और प्रतिस्पर्धी भावना पैदा करने के लिए प्रेरित करने के लिए दिया जाता है? इसका नाम है राष्ट्रीय गोपालन रत्न पुरस्कार। फर्स्ट ऑप्शन यहाँ से भी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्लियर है? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। केंद्रीय मंत्रिमंडल ने हाल ही में भारत और निम्नलिखित में से किस देश के बीच प्रवासन और गतिशीलता समझौते को मंजूरी दी है? बिल्कुल, भारत और किस देश के साथ बीच में दी है ये मंजूरी? तो इटली। भारत और इटली के बीच में गतिशीलता समझौते को मंजूरी दी है, प्रवासन और गतिशीलता समझौते को। हाल ही में भारतीय नौसेना का fast attack craft INS Kabra निम्नलिखित में से किस स्थान पर पहुंचा है? तो ये जो पहुंचा है ये कोलंबो श्रीलंका पहुंच चुका है, फर्स्ट ऑप्शन करेक्ट आंसर। निम्नलिखित में से कौन खुदाई खिदमतगार का संस्थापक है? मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है, हर एग्जाम में ये क्वेश्चन बनता है आपकी। खुदाई खिदमतगार के संस्थापक है खान अब्दुल गफ्फर खान, तो याद रखिएगा खान अब्दुल गफ्फर खान आपका फर्स्ट ऑप्शन करेक्ट आंसर हो जाएगा। निम्नलिखित में से किसने हाल ही में कोची लक्षद्वीप द्वीप समूह submarine optical fibre connection K L I S O F C का उद्घाटन किया है? तो ये जो उद्घाटन किया है ये किया है नरेंद्र मोदी ने। Narendra Modi option number D आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। ये बेसिकली सत्रह फरवरी का मॉर्निंग शिफ्ट के अड़तीस क्वेश्चन हमने कवर करवा दिए आपको। अब हम आगे बढ़ते हैं सत्रह फरवरी को इवनिंग शिफ्ट के क्वेश्चंस की ओर।
पहला क्वेश्चन है आपका, और उससे पहले आप सभी से रिक्वेस्ट है गाइस कि अगर आप इस वीडियो को अगर आपने शेयर नहीं है तो सभी से रिक्वेस्ट है कि शेयर कर दीजिएगा। इसके अलावा वीडियो को लाइक नहीं किया है तो सभी से रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लाइक और अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर से करें। सब्सक्राइब भी जरूर से आप इन वीडियोस को कर लीजिएगा, चैनल को कर लीजिएगा, ताकि जो भी नया वीडियो है सबसे पहले आप सभी के पास में पहुंच पाए। चलिए पहला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किसमें लैक्टिक एसिड होता है? लैक्टिक एसिड किसमें होता है आप बताइए जल्दी से। पालक, दही, इमली और सिरका। बिल्कुल दही यहाँ से आपका बिल्कुल ऑप्शन नंबर बी सही जवाब रहेगा। गोदान निम्नलिखित में से किस प्रसिद्ध लेखक द्वारा लिखा गया उपन्यास है? गोदान का तो आपको पता ही है, ये जो लिखा गया मुंशी प्रेमचंद के द्वारा लिखा गया। निम्नलिखित में से कौन सा भारत का सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार है? भारत का सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार जल्दी से बताइएगा। करेक्ट आंसर आपका क्या रहेगा? करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा भारत रत्न, जो कि आप सभी को पता है। निम्नलिखित में से किस दिन को भारत में संविधान दिवस के रूप में मनाया जाता है? संविधान दिवस के रूप में भारत में जो मनाया जाता है ये मनाया जाता है 26 नवंबर को। भारत में हर साल संविधान दिवस के रूप में मनाया जाता है। साइबर क्राइम की शिकायत दर्ज कराने के लिए हेल्पलाइन नंबर कौन सा है? साइबर क्राइम की शिकायत दर्ज करने के लिए जो हेल्पलाइन नंबर है ये है उन्नीस सौ तीस, उन्नीस तीस, आप यहाँ से याद रखिएगा। गुड़ी पड़वा निम्नलिखित में से किस राज्य का वसंत समय का त्योहार है? गुड़ी पड़वा आपको याद रखना है, ये है महाराष्ट्र का। गुड़ी पड़वा जो है ये महाराष्ट्र राज्य का वसंत समय का त्योहार है, तो डी ऑप्शन करेक्ट आंसर रहेगा। दस की जनगणना कराने की जो जिम्मेदारी है किसके, किस मंत्रालय की है? दस की जनगणना कराने की जिम्मेदारी गृह मंत्रालय की है, गृह मंत्रालय भारत सरकार। अगला क्वेश्चन है, राष्ट्रीय मानव अधिकार आयोग का मुख्यालय निम्नलिखित में से कहां पर स्थित है? राष्ट्रीय मानव अधिकार आयोग का जो मुख्यालय है यह नई दिल्ली में है। नई दिल्ली आपका करेक्ट आंसर रहेगा। भारत का सबसे बड़ा अंतर विभागीय अभिश्रवण कार्यक्रम ऑपरेशन कायाकल्प निम्नलिखित में से किस राज्य की सरकार द्वारा शुरू किया गया था? यह शुरू किया गया था उत्तर प्रदेश की राज्य सरकार के द्वारा। उत्तर प्रदेश करेक्ट आंसर रहेगा। उत्तर प्रदेश पुलिस की टैगलाइन क्या है? उत्तर प्रदेश पुलिस की जो टैगलाइन है ये क्या है? तो ये है सुरक्षा आपकी संकल्प हमारा, सुरक्षा आपकी संकल्प हमारा, ये टैगलाइन है उत्तर प्रदेश पुलिस की, याद रखिएगा। आर्यभट्ट प्रक्षेपण प्रचन विज्ञान अनुसंधान संस्थान उत्तराखंड राज्य के निम्नलिखित में से किस जिले में स्थित है? तो ये जो जिला है इसका नाम नैनीताल जिला है, उत्तराखंड का नैनीताल जिला, यहाँ पर ये संस्थान जो है ये स्थित है। जी ट्वेंटी का पूर्ण नाम आपसे पूछा गया है, फुल फॉर्म क्या है? ग्रुप ऑफ ट्वेंटी हो जाएगा यहाँ से, ऑप्शन नंबर बी में आपका ग्रुप ऑफ ट्वेंटी करेक्ट रहेगा। संयुक्त राज्य अमेरिका में स्थित ग्रांड कैनियन निम्नलिखित में से किस नदी द्वारा निर्मित किया गया? ग्रांड कैनियन जो निर्मित किया गया ये किया गया कोलोराडो नदी के द्वारा, तो नदी के द्वारा निर्मित किया गया, याद रखिएगा। भारत में राष्ट्रव्यापी जीएसटी का विचार सबसे पहले निम्नलिखित में से किसके द्वारा प्रस्तावित किया गया? जीएसटी का जो विचार है सबसे पहले जो यहाँ पर प्रस्तावित किया गया, ये किया था केलकर टास्क फोर्स ने। केलकर टास्क फोर्स करेक्ट आंसर हो जाएगा। भारत का निम्नलिखित में से कौन सा पड़ोसी देश भारत के साथ भूमि सीमा साझा नहीं करता है? ये पड़ोसी देश है, भारत का पड़ोसी देश भारत के साथ भूमि सीमा साझा नहीं करता है, तो इसका नाम है मालदीव। मालदीव मालदीव ये भूमि सीमा साझा नहीं करता, ये बेसिकली आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन है, टोक्यो एशिया के निम्नलिखित में से किस देश की राजधानी है? टोक्यो एशिया के किस देश की? तो जापान की राजधानी हो जाएगी टोक्यो। चलिए, थंग का निम्नलिखित में से किस राज्य की सबसे लोकप्रिय कला शैली है? थंग का ये कहाँ की है? तो ये है सिक्किम की, सिक्किम। नर्मदा निम्नलिखित में से किसमें मिलती है? तो नर्मदा जो नदी है अमरकंटक से निकलती है और मिलती है अरब सागर में, तो अरब सागर में जाकर ये नर्मदा जो नदी है मिल जाती है। उन गीतों के नाम बताइए जो राधा और कृष्ण के दिव्य प्रेम का गुणगान करते हैं और विशेष रूप से ब्रज में ये लोकप्रिय हैं। इनको क्या कहते हैं? इनको रसिया बोला जाता है, रसिया। वस्त्र मंत्रालय ने निम्नलिखित में से किसका उत्पादन करने वाले किसानों की सुविधा के लिए पाट मित्रों पाट मित्रों एप्लीकेशन लॉन्च किया है? तो ये वस्त्र मंत्रालय के द्वारा किया गया है और जूट यानी कि पटसन का उत्पादन करने वाले किसानों के लिए पाट मित्रों एप्लीकेशन जो है इन्होंने लॉन्च किया है। प्रभावती गुप्ता गुप्त साम्राज्य के निम्नलिखित में से किस शासक की बेटी थी? प्रभावती गुप्त ये थी चंद्रगुप्त द्वितीय की बेटी। निम्नलिखित में से किसने संविधान के प्रत्येक पृष्ठ के किनारों बॉर्डर को डिजाइन किया और इसे कलाकृतियों से सजाया? अब ये जो डिजाइन वगैरह किया और कलाकृतियों से सजाया, ये जो काम किया श्री नंदलाल बोस के द्वारा किया गया, याद रखिएगा। प्रेम बिहारी नारायण रायजादा, इनके बारे में आप बताइएगा कि इन्होंने जो संविधान में क्या किया है, इनका भी योगदान है, आप सभी को बताइए इन्होंने क्या किया है संविधान में, बताइएगा जल्दी से। हाल ही में विश्व में निम्नलिखित में से किस देश में तमिल कवि और दार्शनिक थिरुवल्लुवर की प्रतिमा का अनावरण किया गया? क्लियर है? तो ये जो किया गया ये फ्रांस में किया गया, फ्रांस में। 2016 के विमुद्रीकरण के समय निम्नलिखित में से कौन भारत के प्रधानमंत्री थे? 2016 में भारत के जो प्रधानमंत्री थे इनका नाम है नरेंद्र मोदी। ऐसी अर्थव्यवस्था जिसमें निजी क्षेत्र और सरकार दोनों हो निम्नलिखित में से क्या कहलाती है? तो ऐसी अर्थव्यवस्था को हम बोलते हैं मिश्रित अर्थव्यवस्था, ध्यान रखिएगा। भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन की निम्नलिखित में से किस घटना के बाद रविंद्रनाथ टैगोर ने अपना दर्द और गुस्सा व्यक्त किया था और अपनी नाइटहुड की जो उपाधि थी इसको त्याग कर दिया था? बिल्कुल बिल्कुल, ये है जलियांवाला बाग नरसंहार वाली घटना। इसके बाद में इन्होंने जो है अपनी नाइटहुड की जो उपाधि थी ये वापस कर दी थी, त्याग दी थी। नीली क्रांति निम्नलिखित में से किससे रिलेटेड है या किससे संबंधित है? तो नीली क्रांति रिलेटेड है मत्स्य पालन उत्पादन से, आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन टाटा स्टील लिमिटेड के संस्थापक थे? टाटा स्टील लिमिटेड के संस्थापक आपको याद रखना है कौन थे? बिल्कुल जल्दी से बताइएगा। टाटा स्टील लिमिटेड के संस्थापक सर जमशेदजी नूसरवानजी टाटा आपका करेक्ट आंसर है। निम्नलिखित में से किस एप्लीकेशन का उद्देश्य नागरिक के डिजिटल दस्तावेज वॉलेट में प्रमाणिक डिजिटल दस्तावेजों तक पहुंच प्रदान करके नागरिकों का डिजिटल सशक्तिकरण करना है? तो ये किस, आपको बताना है किस एप्लीकेशन का उद्देश्य है, तो ये है डिजी लॉकर का उद्देश्य, डिजी लॉकर का। हाल ही में उत्तर प्रदेश के निम्नलिखित में से किस जिले में प्रथम पूर्ण बालिका सैनिक स्कूल का उद्घाटन किया गया? ये किया गया मथुरा में, मथुरा। निम्नलिखित में से किस बैंक ने रुपे नेटवर्क पर भारत का पहला कॉर्पोरेट क्रेडिट कार्ड लॉन्च किया है? रुपे नेटवर्क पर भारत का पहला कॉर्पोरेट क्रेडिट कार्ड जो लॉन्च किया है ये किया है इंडसइंड बैंक ने। इंडसइंड बैंक यानी कि आपका सी ऑप्शन करेक्ट आंसर है। यायात्सो भारत के निम्नलिखित में से किस राज्य केंद्र शासित प्रदेश में स्थित पहला जैव विविधता विरासत स्थल बी एच एस है? याद रखिएगा। करेक्ट आंसर आपका जो जाएगा ये आपका आ जाएगा लद्दाख, लद्दाख। उत्तर प्रदेश राजस्व संहिता 2006 के अनुसार राज्य सरकार प्रत्येक जिले में कितने कलेक्टर, इसमें सहायक या अतिरिक्त कलेक्टर शामिल नहीं है, नियुक्त करेंगी राज्य सरकार राजस्व संहिता 2006 के अनुसार। तो यहाँ पर आपका एक जो है ये बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, एक कलेक्टर नियुक्त करेगी। चलिए, वर्तमान में इलाहाबाद उच्च न्यायालय में न्यायाधीशों की स्वीकृत संख्या कितनी है ये आपको बताना है, तो ये है 160। भारत की स्वतंत्रता के बाद उत्तर प्रदेश राज्य के पहले मुख्यमंत्री निम्नलिखित में से कौन थे? तो ये तो आप सभी को पता ही है, जल्दी से लगा दीजिएगा, गोविंद वल्लभ पंत। निम्नलिखित में से कौन सी एक व्यापक और दूरदर्शी पहल है जिसका उद्देश्य उत्तर प्रदेश राज्य में महिलाओं की सुरक्षा, सलामती और आत्मनिर्भरता के लिए सशक्त बनाना है? तो ये है मिशन शक्ति। मिशन शक्ति आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। उत्तर प्रदेश की राज्य सीमा निम्नलिखित में से किस राज्य की सीमा को नहीं छूती है? उत्तर प्रदेश की राज्य सीमा किस राज्य की सीमा को नहीं छूती है? तो ये नहीं छूती है तेलंगाना की राज्य की सीमा को। दक्षिणी भारत की सबसे ऊंची चोटी अनाईमुडी जो निम्नलिखित में से किस पर्वत श्रृंखला में स्थित है? दक्षिण भारत की सबसे ऊंची चोटी है अनाईमुडी और ये जो देखने को मिलती है नीलगिरी, नीलगिरी श्रृंखला जो पर्वत श्रृंखला है यहाँ पर ये देखने को मिलती है। तो गाइज यहाँ पर भी हम आपको 17 फरवरी 2024 के सेकेंड शिफ्ट इवनिंग शिफ्ट के 38 क्वेश्चंस कवर करवा चुके हैं। 38 हमने कवर करवा दिया आपको मॉर्निंग शिफ्ट के, यानी कि 17 तारीख के हमने आपको कवर करवा दिए। अब हम 18 के मॉर्निंग और इवनिंग के और कर लेते हैं, क्लियर है। तो आइए Uttar Pradesh police constable exam paper 18 फरवरी 2024 मॉर्निंग शिफ्ट का पेपर हम यहाँ पर सोल्व अब करने जा रहे हैं। पहला क्वेश्चन है सोल्जरिंग विद ग्रिंटी या डी ग्रिंटी, है ना, निम्नलिखित में से किस दिग्गज भारतीय सैन्य अधिकारी पर लिखा गया एक उपन्यास है डिग्निटी, सोल्जरिंग विद डिग्निटी, ये आपको बताना है। इसका राइट आंसर क्या रहेगा? फील्ड मार्शल सेम मानेकशा आपका यहां से करेक्ट आंसर हो जाएगा। कॉर्पोरेट्स को राष्ट्रीय विकास में प्रभावी योगदानकर्ता बनाने के लिए नियामक और प्रशासनिक ढांचे की जिम्मेदारी भारत के निम्नलिखित में से किस मंत्रालय के अंतर्गत आती है? ये जो जिम्मेदारी आती है ये आती है कॉर्पोरेट मामलों के मंत्रालय के अंतर्गत।
अगला क्वेश्चन है, भौतिक अनुसंधान प्रयोगशाला मुख्य परिसर निम्नलिखित में से कहां पर स्थित है? ये जो देखने को मिलता है आपको अहमदाबाद गुजरात में देखने को मिलता है। उत्तर प्रदेश में वुमेन पावर लाइन WPL के लिए संपर्क नंबर क्या है? वुमेन पावर लाइन के लिए नंबर आपसे पूछा है, संपर्क नंबर, तो ये दस नब्बे है वुमेन पावर लाइन। ध्यान रखिएगा, महिला शक्ति आप इसको बोल सकते हैं, हेल्पलाइन है, महिला हेल्पलाइन नंबर दस नब्बे, आप याद रखिएगा। यहाँ से आपको ये क्वेश्चन जरूर से आपकी एग्जाम में बनता है। अगला क्वेश्चन है, मामल्लापुरम उत्सव निम्नलिखित में से किस राज्य का त्यौहार है? मामल्लापुरम ये जो त्यौहार है ये तमिलनाडु का है, तमिलनाडु करेक्ट आंसर रहेगा। निम्नलिखित में से कौन सा व्यय केंद्र सरकार की भौतिक या वित्तीय संपत्तियों के निर्माण के अलावा अन्य उद्देश्यों के लिए किया जाता है? तो ये जो किया जाता है, ये जो व्यय होता है ये कौन सा है? राजस्व व्यय ये होता है, राजस्व व्यय। चलिए, प्राचीन जैन और बौद्ध ग्रंथों के अनुसार कितने महाजनपद थे? तो आप सभी को पता ही है जो महाजनपद थे ये सोलह थे। सोलह महाजनपदों का जो उल्लेख है ये बेसिकली मिलता है। निम्नलिखित में से कौन उत्तर प्रदेश के जिलों में सर्वोच्च रैंकिंग वाले पुलिस अधिकारी हैं कमिश्नरी के अलावा? तो इनका आपको बताना है ये कौन है, तो ये हैं बेसिकली एसपी, पुलिस अधीक्षक ये होते हैं। निम्नलिखित में से कौन सी फसल खरीफ की फसल नहीं है? इनमें से कौन सी फसल खरीफ की फसल नहीं है? तो ये गेहूं की फसल, ये खरीफ की फसल नहीं है, गेहूं करेक्ट आंसर हो जाएगा। ये रबी की फसल है, खरीफ की फसल सोयाबीन, मूंगफली और मक्का हो जाएगी, रबी की फसल गेहूं। निम्नलिखित में से कौन सा बंदरगाह भारत का सबसे बड़ा कंटेनर बंदरगाह है? गाइस बंदरगाह से लगातार क्वेश्चंस आपके बनते हैं, क्लियर है? तो भारत का सबसे बड़ा कंटेनर बंदरगाह कौन सा है? जवाहरलाल नेहरू बंदरगाह। डी ऑप्शन करेक्ट आंसर है। निम्नलिखित में से किस घटना के कारण मोहनदास करमचंद गांधी ने 1922 में असहयोग जो आंदोलन था इसको स्थगित कर दिया था? और ये इन्होंने जो स्थगित किया था ये चौरी चौरा जो घटना हुई थी इसके कारण किया था। प्रसिद्ध यूनेस्को स्थल बोर्दो पोर्ट ऑफ मून निम्नलिखित में से किस देश में स्थित है? बोर्दो पोर्ट ऑफ मून ये जो देखने को मिलता है ये मिलता है आपको फ्रांस में, फ्रांस। उत्तर प्रदेश में राजकीय स्वतंत्रता संग्रहालय, संग्राम संग्रहालय, शहीद स्मारक किस स्थान पर स्थापित हैं? शहीद स्मारक या फिर स्वतंत्रता संग्राम संग्रहालय कहाँ पर है ये? ये मेरठ में है, मेरठ उत्तर प्रदेश में। उत्तर प्रदेश ने हाल ही में किस क्षेत्र में PMJAY के कार्यान्वयन के लिए 2023 में पुरस्कार प्राप्त किए हैं? तो ये जो पुरस्कार प्राप्त किया है ये क्या है? स्वास्थ्य सेवा के क्षेत्र में। जनगणना 2011 के अनुसार उत्तर प्रदेश राज्य का समग्र लिंगानुपात कितना है? तो ये कितना है? 912 व्यक्ति 1000, यानी कि 912 महिलाएं 1000 पुरुषों पर समग्र आपका लिंगानुपात पूछा है।
चलिए अगला क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन आईएलओ ने बाल श्रम के वैश्विक विस्तार और इसे खत्म करने के लिए आवश्यक कार्रवाई और प्रयासों पर ध्यान केंद्रित करने के लिए 2002 में बाल श्रम के खिलाफ विश्व दिवस की शुरुआत की। प्रत्येक वर्ष विश्व बाल श्रम निषेध दिवस जो है किस तारीख को मनाया जाता है? बाल श्रम निषेध दिवस जो मनाया जाता है ये हर साल मनाया जाता है 12 जून को। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किस विशेष बल को विमान और हाई जो हवाई अड्डे इन पर अपहरण और इसी तरह की सुरक्षा स्थितियों को जवाब देने के लिए विशिष्ट दक्ष बल के रूप में नियुक्त किया गया? तो ये जो बल है इसका नाम है NSG, NSG national security guard, इनको बोला जाता है एनएसजी कमांडोज ये होते हैं। और इनको विशेष बल होता है विमान और हवाई अड्डों पर अपहरण और इसी तरह की सुरक्षा जो स्थिति है इनका जवाब देने के लिए विशिष्ट दक्ष बल के रूप में नियुक्त इनको किया जाता है। राजस्व परिषद उत्तर प्रदेश की स्थापना निम्नलिखित में से किस जिले में की गई थी? राजस्व परिषद की स्थापना तो ये की गई इलाहाबाद प्रयागराज में। हाल ही में नवंबर 2023 में भारत के किस पड़ोसी देश ने संयुक्त सैन्य अभ्यास सूर्य किरण में भाग लिया? सूर्य किरण ये जो होता है ये होता है भारत और नेपाल के बीच में, तो आपका नेपाल करेक्ट आंसर यहाँ से हो जाएगा। हाल ही में प्रधानमंत्री ने निम्नलिखित में से किस रेलवे स्टेशन से नई अमृत भारत ट्रेनों को हरी झंडी दिखाई? तो ये जो दिखाई प्रधानमंत्री ने अयोध्या से दिखाई, अयोध्या से, अयोध्या करेक्ट आंसर हो जाएगा। निम्नलिखित में से किस राज्य के ब्लॉक ने नीति आयोग द्वारा घोषित एस्पिरेशनल ब्लॉक प्रोग्राम एबीपी की पहली डेल्टा रैंकिंग में दूसरा स्थान हासिल किया है? तो ये जो किया है ये किसने किया है? याद रखिएगा ये किया है उत्तर प्रदेश ने। उत्तर प्रदेश करेक्ट आंसर हो जाएगा। रूस यूक्रेन संघर्ष क्षेत्र से भारतीय नागरिकों को निकालने के लिए भारत द्वारा शुरू किए गए ऑपरेशन का नाम निम्नलिखित में से कौन सा है? तो इस प्रोग्राम का नाम रखा इन्होंने ऑपरेशन गंगा, ऑपरेशन गंगा। निम्नलिखित में से किस देश ने 2024 में ब्रिक्स समूह में शामिल होने से इनकार कर दिया? 2024 में ब्रिक्स में शामिल होने से किस देश ने इनकार कर दिया? तो ये जो किया ये किया अर्जेंटीना ने। अर्जेंटीना आपका सही जवाब है। 2016 में की गई नोटबंदी में किस मूल्य की मुद्रा को चलन से बाहर कर दिया गया? गाइस नोटबंदी से लगातार क्वेश्चंस बन रहे हैं, आप अच्छे से देख कर जाएं। 2016 में नोटबंदी जो की गई किस मूल्य की मुद्रा को चलन से बाहर कर दिया गया? तो आप ध्यान रखिएगा इसमें जो किया गया था यह हजार और पाँच सौ के नोट को बैन किया गया था। करेक्ट आंसर रहेगा हजार और पाँच सौ। उत्तर प्रदेश में साइबर अपराध मुख्यालय कहाँ पर है? तो ये उत्तर प्रदेश में देखने को मिलता है लखनऊ में। जीएसटी का तात्पर्य आपको बताना है क्या है? जीएसटी का तात्पर्य क्या है? तो यह है वस्तु एवं सेवा कर, वस्तु एवं सेवा कर। प्रधानमंत्री ने संत मीराबाई जन्मोत्सव में भाग लिया, जो देश में संत मीराबाई की 525वीं जयंती मनाने का कार्यक्रम था। तो ये कहाँ पर था? ये था कुर्की में। निम्नलिखित में से कौन फिलीपींस की राजधानी है? फिलीपींस की जो राजधानी है ये है मनीला।
भारत में राष्ट्रीय एकता दिवस किस तारीख को मनाया जाता है? भारत में राष्ट्रीय एकता दिवस मनाया जाता है हर साल 31 अक्टूबर को। 31 अक्टूबर राष्ट्रीय एकता दिवस के रूप में मनाया जाता है। निम्नलिखित में से किस प्रसिद्ध लेखक को उपन्यास सम्राट के नाम से जाना जाता है? उपन्यास सम्राट के नाम से जाना जाता है Munshi Premchand. D option correct answer है। हाल ही में चिराग चंद्रशेखर शेट्टी ने किस खेल से संबंधित मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार जीता 2023? तो ये जो जीता, ये जीता बैडमिंटन। बैडमिंटन करेक्ट आंसर रहेगा। चंद्रयान थ्री के लैंडर का क्या नाम है? चंद्रयान थ्री के लैंडर का जो नाम है ये है विक्रम। विक्रम। चंद्रयान थ्री के रोवर, लैंडर, इन सभी को आप याद रखिएगा। हाल ही में प्रधानमंत्री ने निम्नलिखित में से किस स्थान पर स्थित भारत के सबसे बड़े सम्मेलन और प्रदर्शनी केंद्र आईआईसीसी यशोभूमि का उद्घाटन किया है? तो ये जो किया है, ये किया है नई दिल्ली में। नई दिल्ली से ऑप्शन करेक्ट आंसर आएगा। और गाइज हम आपको बता दे रहे हैं, आप लोकसभा इलेक्शन से रिलेटेड भी क्वेश्चन अच्छे से याद कर लीजिएगा, क्योंकि यहाँ से भी आपकी एग्जाम में क्वेश्चंस बनेंगे, क्योंकि रिसेंट जो चीज़ें होती है वो आपकी एग्जाम में पूछी जाती है। तो आप ज़रूर से इस टॉपिक को देख कर जाइए। इसके अलावा जो जो इश्यूज हो रहे हैं, जैसे कि बांग्लादेश में हुआ बड़े बड़े इश्यूज, तो इनको आप एक नज़र ज़रूर से देख के जाएं, क्योंकि आपके एग्जाम में क्वेश्चंस बनेंगे। साथ ही अग्निवीर योजना को भी अच्छे से देख लें, क्योंकि वो भी विवादों में है, है ना। तो इस तरह के टॉपिक आप देख कर जाएं। निम्नलिखित में से कौन सा भारत में पुलिस का सर्वोच्च सम्मान है? पुलिस का सर्वोच्च सम्मान है भारत में राष्ट्रीय पुलिस वीरता पुरस्कार ये है। सोशल मीडिया नेटवर्क में पहले जिसे फेसबुक इंक नाम से जाना जाता था, इसका नाम बदलकर अब क्या कर दिया गया? इसका नाम बदलकर अब मेटा कर दिया गया है। भारतीय संविधान के अनुसार अनुच्छेद 14 से 18 निम्नलिखित में से किस अधिकार से रिलेटेड है? 14 से 18 जो है ये रिलेटेड है समता का अधिकार से रिलेटेड। चलिए नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा दिन अंतर्राष्ट्रीय श्रमिक दिवस के रूप में मनाया जाता है? अंतर्राष्ट्रीय श्रमिक दिवस के रूप में मनाया जाता है 1 मई को। निम्नलिखित में से कौन सा अम्ल पालके यानी कि पालक में मौजूद होता है? पालक में मौजूद जो अम्ल है ऑक्सैलिक एसिड। ऑक्सैलिक एसिड पहला ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट आंसर रहेगा। 18 तारीख को हम मॉर्निंग शिफ्ट के 38 क्वेश्चन आपको कवर करवा चुके हैं। अब आइए हम 18 फरवरी 2024 इवनिंग शिफ्ट के क्वेश्चंस की ओर आगे बढ़ते हैं। क्लियर है? पहला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा अम्ल सिरके में मौजूद होता है? सिरके में मौजूद जो अम्ल है इसका नाम है एसिटिक एसिड या एसिटिक अम्ल, फर्स्ट ऑप्शन। मामूली चीजों का देवता यानी कि the god of small things निम्नलिखित में से किस प्रसिद्ध लेखक द्वारा लिखा गया एक उपन्यास है? The god of small things, इसको लिखा है अरुंधति रॉय ने। पहला प्रश्न, पहला ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर है। संविधान के यानी कि भारत के संविधान के अनुच्छेद चौंसठ और नवासी एक के तहत निम्नलिखित में से कौन राज्यसभा का पदेन सभापति होता है?
तो ये जो होते हैं ये होते हैं उपराष्ट्रपति। निम्नलिखित में से कौन सा दिन भारत में राष्ट्रीय युवा दिवस के रूप में मनाया जाता है? राष्ट्रीय युवा दिवस के रूप में जो मनाया जाता है ये आप सभी को पता ही है, 12 जनवरी को मनाया जाता है। भारत में बाल संरक्षण और कल्याण के लिए आपातकालीन टोल फ्री हेल्पलाइन नंबर कौन सा है? बाल संरक्षण कल्याण के लिए आपातकालीन हेल्पलाइन नंबर तो ये है एक हज़ार अंठानवे, दस अंठानवे। हम्पी नृत्य उत्सव किस राज्य का उत्सव है? हम्पी। तो हम्पी नाम से ही क्लियर है, कर्नाटक का ये हो जाएगा। I think आप सभी को क्लियर ही होगा। निम्नलिखित में से किस मंत्रालय के पास जनसंचार के विभिन्न माध्यमों और प्रिंट मीडिया के विनिमय के माध्यम से सरकारी नीतियों, योजनाओं और कार्यक्रमों के बारे में जानकारी प्रसारित करने की जिम्मेदारी होती है? ये जो मंत्रालय है इसका नाम है सूचना और प्रसारण मंत्रालय। सूचना और प्रसारण मंत्रालय यानी कि इंफॉर्मेशन एंड ब्रॉडकास्टिंग डिपार्टमेंट ये होता है। क्लियर है? प्रिंट मीडिया के माध्यम से, विनिमय के माध्यम से सरकारी नीतियों, योजना, कार्यक्रम के बारे में जानकारी प्रसारित करने की जिम्मेदारी ये होती है सूचना और प्रसारण मंत्रालय की। राष्ट्रीय विषाणु विज्ञान संस्थान निम्नलिखित में से किस स्थान पर स्थित है? तो ये देखने को मिलती है हमको कहाँ पर? पुणे में, पुणे। निम्नलिखित में से किस वायरस ने, माफ कीजिएगा, निम्नलिखित में से किस वायसराय ने ब्रिटिश शासन के दौरान बंगाल का विभाजन किया था? यहाँ पर आपको याद रखना है। अब ये जो किया था, किस वाइसराय ने ब्रिटिश शासन के दौरान बंगाल का विभाजन, बंगाल का विभाजन आप सभी को बताइए लॉर्ड कर्जन ने किया था, तो कर्जन आपका डी ऑप्शन करेक्ट आंसर हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन उत्तर प्रदेश राज्य में सर्वोच्च रैंकिंग वाले पुलिस अधिकारी है? उत्तर प्रदेश राज्य में सर्वोच्च रैंकिंग वाले पुलिस अधिकारी कौन है? तो ये है डीजीपी, पुलिस महानिदेशक, फर्स्ट ऑप्शन। सरकार का वह खाता जो केवल चालू वित्तीय वर्ष से संबंधित है इसमें शामिल है, इसमें शामिल होता है क्या? आउट, देखिए यहाँ पर आउट क्रॉस्ड बजट, कर बजट, पूंजीगत बजट और राजस्व बजट। तो आपका राजस्व बजट करेक्ट आंसर हो जाएगा यहाँ से। अगला है मथुरा के पास मठ के एक मंदिर में किन शासकों की विशाल मूर्तियां प्रतिष्ठापित पाई गई हैं? ये जो पाई गई हैं ये पाई गई कुषाण शासकों की। मोगाओ गुफाएं, जिन्हें हजारों बौद्ध की गुफाएं, बुद्धों की गुफाएं भी कहा जाता है, किस देश में ये स्थित है? मोगाओ की गुफाएं, तो ये चाइना में देखने को मिलती है। व्यावसायिक उपयोग के लिए सब्जियां, फूल और फल उगाना निम्नलिखित में से किस नाम से जाना जाता है? व्यावसायिक उपयोग के लिए ये उगाना हार्टिकल्चर होता है। निम्नलिखित में से भारत के किस बंदरगाह को अरब सागर की रानी के नाम से भी जाना जाता है? अरब सागर की रानी, इसके नाम से किस बंदरगाह को जाना जाता है? तो ये कोची बंदरगाह को जाना जाता है अरब सागर की रानी। वर्ष 2011 में भारत में जनगणना कार्य कितने चरणों में किया गया था? वर्ष 2011 में भारत में जनगणना कार्य की जो किया गया था ये किया गया था दो चरणों में, दो चरणों में किया गया था। 2006 में संयुक्त राष्ट्र मानव अधिकार आयोग का नामकरण बदल दिया गया। इसका नाम बदलकर निम्नलिखित में से क्या कर दिया गया? तो इसका जो नाम बदलकर किया गया ये किया गया मानव अधिकार परिषद।
उत्तर प्रदेश में जो कुंभ मेला लगता है, कुंभ मेला का उत्सव किन नदियों के संगम पर ही बेसिकली मनाया जाता है? तो ये गंगा, यमुना और पौराणिक जो सरस्वती नदी है इनके संगम पर मनाया जाता है। उत्तर प्रदेश वित्तीय निगम यूपीएससी निम्नलिखित में से किसके विकास के लिए वित्तीय सहायता प्रदान करने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं? तो ये निभाते हैं उद्योग। उत्तर प्रदेश का दुधवा राष्ट्रीय उद्यान किस जिले में स्थित है? उत्तर प्रदेश का दुधवा राष्ट्रीय उद्यान जो स्थित है ये लखीमपुर खीरी में, लखीमपुर खीरी। अगला क्वेश्चन है एनआईए का पूर्ण रूप दीजिएगा। एनआईए का पूर्ण रूप आपको देना है तो नेशनल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी हो जाएगा, national investigation agency NIA. Israel Hamas संघर्ष क्षेत्र में भारतीय नागरिकों को निकालने के लिए भारत सरकार द्वारा शुरू किए गए ऑपरेशन का नाम निम्नलिखित में से कौन सा है? तो इस ऑपरेशन का नाम है ऑपरेशन अजय। हाल ही में अक्टूबर 2023 में भारत और किस पड़ोसी देश ने आर्थिक और प्रौद्योगिकी सहयोग समझौते ईटीसीए की बातचीत पर फिर जो है शुरू की है बातचीत, तो ये की है किसने? श्रीलंका ने। और गाइज यहाँ पर देखिए करंट अफेयर के काफ़ी अच्छे खासे क्वेश्चंस बन रहे हैं आपके, तो इन क्वेश्चनों को आप अच्छे से देख कर जाएं। रिसेंट के जो करंट अफेयर के क्वेश्चन है, हाल ही में प्रधानमंत्री ने डैश लक्षद्वीप द्वीप समूह सबमरीन ऑप्टिकल फाइबर कनेक्शन परियोजना की शुरुआत करके लक्षद्वीप में धीमी इंटरनेट गति की चुनौती को दूर करने का संकल्प लिया था, जिसकी घोषणा 2020 में लाल किले में स्वतंत्रता दिवस के भाषण के दौरान की गई थी। गोवा, तिरुवनंतपुरम, थ्रिसुर और कोची। तो करेक्ट आंसर कोची हो जाएगा यहाँ से। उत्तर प्रदेश के कौशाम्बी जिले के कौशाम्बी ब्लॉक ने नीति आयोग की एबीपी के पहले डेल्टा रैंकिंग में कौन सा स्थान हासिल किया है? तो द्वितीय स्थान हासिल किया है। हाल ही में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने अयोध्या में नवनिर्मित हवाई अड्डे का उद्घाटन किया। इस नवनिर्मित हवाई अड्डे का नाम आपको बताना है क्या है। इस नवनिर्मित हवाई अड्डे का नाम है महर्षि वाल्मीकि अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा, सी ऑप्शन। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, केंद्रीय और राज्य सरकारों के या माफ कीजिएगा केंद्रीय और राज्य करों के जटिल जाल की जगह जीएसटी कानून किस वर्ष लागू किया गया? केंद्रीय और राज्य करों के जटिल जाल की जगह जो जीएसटी लाया गया ये वर्ष 2017 में लाया गया। ब्रिक्स 2024 के लिए किस देश की अध्यक्षता 1 जनवरी 2024 से प्रारंभ हो गई? तो ये जो हुई ये हुई रूस से। वर्ष 2016 में नोटबंदी के दौरान आरबीआई के गवर्नर कौन थे? इनका नाम आपको बताना है। 2016 में जब आरबीआई में RBI reserve bank of India नोटबंदी के दौरान आरबीआई के गवर्नर आपसे पूछा है, इनका नाम क्या है? इनका नाम है डॉक्टर उर्जित पटेल। तो नोटबंदी से लगातार क्वेश्चंस बन रहे हैं आपके, अच्छे से याद रखिएगा। उत्तर प्रदेश में ऑनलाइन वित्तीय धोखाधड़ी की रिपोर्ट करने हेतु व्यक्तियों के लिए साइबर क्राइम हेल्पलाइन नंबर शिकायत करने की समय सीमा क्या है? तो समय सीमा है चौबीस घंटे के अंदर।
हिंदी भाषा की सबसे लोकप्रिय रचनाओं में से एक मधुशाला के लेखक कौन है? मधुशाला के जो लेखक हैं इनका नाम है हरिवंश राय बच्चन। हरिवंश राय बच्चन बी ऑप्शन से जवाब रहेगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। निम्नलिखित में से किस क्रिकेटर ने खेलों में उत्कृष्ट प्रदर्शन के लिए वर्ष 2023 का अर्जुन पुरस्कार जीता? अर्जुन पुरस्कार 2023 के लिए जो मिला है मोहम्मद शमी को मिला है, ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन है, क्या निम्नलिखित में से किस देश की आधिकारिक मुद्रा है? या तो आपसे देश की कैपिटल पूछ लेगा या करेंसी पूछ लेगा। तो मुद्रा और देश की बेसिकली फेमस सिटी भी आपसे पूछा जा सकता है, तो आप याद रखिएगा। क्यात जो है किस देश की आधिकारिक मुद्रा है? तो ये म्यांमार की है क्यात। भारत में राष्ट्रीय बालिका दिवस, ये दिवस से भी क्वेश्चन आपके बन रहे हैं लगातार, बंदरगाह से बन रहे हैं, दिवस से बन रहे हैं, आर्टिकल से बन रहे हैं, संविधान से क्वेश्चन बन रहे हैं आपके, देख कर जाइएगा इन सभी टॉपिक को। और इसके अलावा इकोनॉमिक्स से भी क्वेश्चन बन रहे हैं, दिवस वाले क्वेश्चन आप अच्छे से देख लीजिएगा। भारत में राष्ट्रीय बालिका दिवस किस तारीख को मनाया जाता है? राष्ट्रीय बालिका दिवस मनाया जाता है चौदह जनवरी को हर साल। निम्नलिखित में से कौन सा भारत का सर्वोच्च, देखिए निम्नलिखित में से कौन सा भारत का सैन्य पुरस्कार है? तो यह है Paramvir Chakra. Mobile application M passport सेवा भारत के निम्नलिखित में से किस मंत्रालय द्वारा लॉन्च की गई? तो ये जो लॉन्च की गई ये की गई विदेश मंत्रालय के द्वारा। चंद्रयान थ्री के रोवर का नाम आपसे पूछा गया, पहले आपसे चंद्रयान थ्री के बारे में पूछा गया था, अब यहाँ पर रोवर पूछा गया है, तो इस चंद्रयान थ्री को अच्छे से देख लीजिएगा। और गाइस और भी काफ़ी सारी चीज़ें हुई है, एक्टिविटीज़ हुई है इस पेपर के बाद में, फरवरी 2023 के बाद में, तो आप अच्छे से देख कर जाए क्योंकि आपके एग्जाम में जो क्वेश्चंस बन रहे हैं सीधे सीधे आपके लेटेस्ट के करंट अफेयर के अकॉर्डिंग है। बाकी ये जो टॉपिक हमने बताए इनको भी आप अच्छे से देख कर जाएँ। चंद्रयान थ्री के रोवर का नाम आपसे पूछा है और ये है प्रज्ञान। लैंडर का नाम, रोवर का नाम, ये सारे नाम आप याद रखिएगा। कब लॉन्च किया गया और कितने दिन में पहुंचा, कब पहुंचा, किससे लॉन्च किया गया, कौन से इससे लॉन्च किया गया, पीएसएलवी, कहाँ से लॉन्च किया गया, किसने लॉन्च किया, वैज्ञानिक कौन था, इस तरह से जितनी भी डिटेल है आप देख लीजिएगा। हाल ही में प्रधानमंत्री ने उत्तर प्रदेश के निम्नलिखित में से किस स्थान पर स्व स्वर्वेद महामंदिर का उद्घाटन किया? तो ये जो किया है ये इन्होंने किया है वाराणसी में, वाराणसी उत्तर प्रदेश में। तो गाइस देखिए यहाँ पर हमने आपको सत्रह तारीख को और अठारह तारीख को जो आपकी फर्स्ट और सेकंड शिफ्ट में एग्जाम हुई थी, तो टोटल चार शिफ्ट आपकी हुई थी फर्स्ट और सेकंड में, तो चारों शिफ्टों के अड़तीस अड़तीस क्वेश्चंस के हिसाब से हमने आपको अड़तीस अड़तीस क्वेश्चंस के हिसाब से one fifty two three question जो है एक सौ डेढ़ सौ क्वेश्चंस के लगभग आपको क्वेश्चन कवर करवा दिए। अब ये अगर आपने डेढ़ सौ क्वेश्चंस अच्छे से कवर कर लिए और इनको समझकर आगे की तैयारी आपने कर ली, क्योंकि अब हम आपके लिए क्या करेंगे गाइस, इन क्वेश्चंस को हमने कवर करवा दिया। अब यहाँ पर हम देखेंगे कि किस टॉपिक से सबसे ज़्यादा क्वेश्चंस बने, इन डेढ़ सौ में से सबसे ज़्यादा क्वेश्चन कौन से टॉपिक से बने हैं।
या तो आपके दिवस से बने हैं या फिर और कोई टॉपिक है आपका, या यूपी स्पेशल जीके है या स्पेशल करंट अफेयर है, उनको सबसे पहले उठाएंगे और उनको हम कवर आपको करवाना स्टार्ट करेंगे। तो आप सभी अगर एग्री करते हैं तो आप कमेंट में कमेंट करके जरूर से बताइएगा। साथ ही इस वीडियो को ज़्यादा ज़्यादा शेयर करें। अगर इस वीडियो को आप ज़्यादा ज़्यादा शेयर करेंगे, ज़्यादा से ज़्यादा सपोर्ट करेंगे तो आपके लिए जल्द से नई वीडियो हम आपके लिए लेकर आ जाएंगे। तो आप सभी इस वीडियो की पीडीएफ भी प्राप्त कर सकते हैं। आप एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लीजिएगा। एप्लीकेशन को डाउनलोड अगर आपने कर रखा है तो अपडेट इसको कर लीजिएगा, तो आपको सारी चीज़ें यहाँ पर मिल जाएंगी। इसके अलावा टेलीग्राम को भी आप ज्वाइन कर लीजिएगा, यहाँ पर भी आपको पीडीएफ मिल जाएगी, दोनों के लिंक डिस्क्रिप्शन में डली है। वीडियो को लाइक नहीं किया कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा आप, साथ ही बेल आइकन को ऑल पर सेलेक्ट करिएगा ताकि जो भी नया वीडियो आए सबसे पहले आप सभी के पास में पहुंच पाए। और गाइज अपने दोस्तों के साथ शेयर बिल्कुल भी ना करना भूलें, क्योंकि इससे ही हमें हेल्प होती है और मोटिवेशन मिलता है ताकि आपके लिए अच्छे से वीडियोस हम लेकर आते रहें। तो मिलते हैं हमारे नेक्स्ट स्टडी वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।